गुजरात एमएलए की गिरफ्तारी पर Rahul Gandhi का PM Modi पर निशाना। कांग्रेस ने गुजरात के विधायक Jignesh mewani की असम पुलिस द्वारा की गई गिरफ्तारी को अलोकतांत्रिक और असंवैधानिक करार देते हुए गुरुवार को आरोप लगाया है कि इस घटनाक्रम से स्पष्ट होता है कि शहंशाह घबरा गए हैं। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष Rahul Gandhi ने ट्वीट किया, मोदी जी आप विरोध के स्वर को सरकारी मशीनरी का उपयोग कर कुचलने का प्रयास कर सकते हैं, लेकिन सच को कभी कैद नहीं कर सकते हैं। पार्टी के मुख्य प्रवक्ता रणदीप सुरजेवाला ने संवाददाताओं से कहा, शहंशाह घबरा गए हैं। गुजरात के विधायक Jignesh mewani जी को असम की पुलिस रातों रात गिरफ्तार करके ले जाती है। इस घबराहट का, इस झटपटाहट का संदेश भी है और चिन्ह भी है। उन्होंने सवाल किया है कि क्या इस देश में अब सांप्रदायिक सौहार्द की अपील करना और पीएम से धर्म के नाम पर लोगों को न लड़वाने की अपील करना अपराध है? क्या प्रधानमंत्री से यह उम्मीद करना अपराध है कि वह गुजरात आएंगे और महात्मा गांधी की धरती पर शांति की अपील करेंगे? सुरजेवाला ने कहा, सांप्रदायिक सौहार्द भाईचारे के लिए हमारी जंग जारी रहेगी। ना मोदी जी इसे हरा सकते हैं, ना ही कि देश और कोई ताकत। उन्होंने कहा कि पूरी कांग्रेस पार्टी मेवानी के साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़ी है। कांग्रेस ने अपने ट्विटर हैंडल पर कहा, असम पुलिस ने जिस तरह अलोकतांत्रिक तरीके से गुजरात के विधायक Jignesh mewani को गिरफ्तार किया है, वह संविधान विरोधी कदम है और उस जनता का अपमान है जिसने उन्हें चुना है। कांग्रेस कार्यकर्ता हर दमन के खिलाफ आवाज बुलंद करेगा। उल्लेखनीय है कि असम पुलिस ने एक ट्वीट के सिलसिले में गुजरात के विधायक Jignesh mewani को राज्य के पालानुसार शहर से बुधवार देर रात गिरफ्तार किया है। अधिकारियों ने गुरुवार को यह जानकारी दी। उन्होंने बताया कि मेवानी को बृहस्पतिवार तड़के हवाई मार्ग से असम ले जाया गया। मेवानी के सहयोगी सुरेश जाट ने बताया कि गुजरात के प्रमुख दलित नेता मेवानी को भारतीय दंड संहिता की धारा एक सौ तिरपन ए के तहत प्राथमिकी दर्ज होने के तुरंत बाद गिरफ्तार किया गया है। यह प्राथमिकी असम के कोकराझार थाने में दर्ज कराई गई थी।